हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टो अनदर वीडियो, वीबो अपनी V30 सीरीज को बहुत जल्दी इंडिया में लॉँच करने वाली है, आज हम यहाँ पर इसी सीरीज के हायर वेरियंट यानि की वीबो V30 प्रो के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं, गाईज यहाँ पर हम ड डिजयन काफी अच्छा देखने को मिल आता है, स्मार्टफॉन का कैमरा ले आउट आपको काफी बड़ा देखने को मिलता है, कैमरा मोडूल के लोवर पार्ट में आपको औरा रिंग लाइट देखने को मिलती है, बैक पैनल पर आपको मार्वल्स जैसे मार्क्स देखने को मिलते हैं आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको स्मार्टफॉन का डिजाइन कैसा लगा गाईज स्मार्टफॉन में आपको 6.78 इंच वाला 1.5 की रेजोलूसन का OLED पैनल दिया गया है हायर रेफ्रेसरेट की बात करें यहाँ पर 2000 हर्ट का टस सेंपलिंग रेट भी दिया गया है ऐसे आपको डिस्प्ले क्वाल्टी काफी अच्छी देखने को मिलती है यहाँ पर आपको स्मूथ डिस्प्ले दिया गया है डेवाइस में आपको पिक्सल डेंसिटी 453 के आसपास की देखने को मिल जाती है स्क्रीन टू बोडी रेशियो आपको 90% के आसपास दिया गया है बात कर लेते हैं डेवाइस के परपॉर्मेंस के बारे में तो यहाँ पर आपको काफी क्रेजी परपॉर्मेंस देखने को मिलती है डेवाइस में आपको MediaTek का Dimensity 9200 प्लस वाला चिपसेट दिया गया है यहाँ पर आपको Maggium Clock Speed 3.35 GHz की देखने को मिलती है Vivo ने यहाँ पर LPDDR 5X RAM टाइप का यूज किया है ऐसे गाइस डेवाइस में आपको परपॉर्मेंस काफी किलर देखने को मिल जाती है जो कि डेवाइस के प्रैस के हिसाब से काफी अच्छी रहने वाली है यहाँ पर Vivo ने Out of the Box Android 14 का अपटेट दिया है स्मार्टफॉन में आपको परपॉर्मेंस के साथ साथ पावरी फीसेंसी भी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है जिससे आपको बेंटरी का अच्छी आपको पावर देने के लिए 5000 मिली एमपी आर की बड़ी बेंटरी का यूज किया है साथ में आपको 80 वाट की फास्ट चार्जंग का सपोर्ट दिया गया है जो कि डेवाइस का मैन हाइलाइट फीचर रहने वाला है डेवाइस के रेयर साइड में आपको ट्रपल कैमरा का सेट अप दिया गया है जिसमें आपको मैन कैमरा लेंस 50 मेगा पिक्सल का देखने को मिलता है जो कि OIS सपोर्टेड है वहीं आपको 50 मेगा पिक्सल का अल्टरावाइट साथ में आपको 50 मेगा पिक्सल का ही एक टेली फोटो लेंस भी दिया गया है डेवाइस के कैमरा को जैस ने को इंजीनियर किया है कैमरा मॉडूल के जश्ट नीचे आपको औरा सॉप्ट लाइट दी गई है जो कि आपकी लो लाइट कंडिशन में फोटोग्राफी में हेल्प करने वाली है वहीं वीडियो कॉलिंग और सेलिपी के लिए आपको फ्रंट में 50 मेगा पिक्सल का ही सेलिपी सूटर दिया गया है फ्रंट में भी आपको बैजल में दो LED सॉप्ट लाइट के पॉइंट देखने को मिलते हैं जिससे आप लो लाइट कंडिशन में अच्छी कासी सेलिपी निकाल पाओगे स्मार्ट फॉन के साथ आपका कैमरा एक्स्परियंस काफी अच्चा रहने वाला है इसमें आपको कोई भी इसु देखने को नहीं मिलेगा स्मार्ट फॉन के रेयर कैमरा से आप 4K मेक्स बीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे वहीं डिवाइस का सेलिपी कैमरा भी 4K में बीडियो रिकॉर्डिंग को सपोर्ट करता है स्मार्ट फॉन की ठिकनेस आपको 7.45 mm के आसपास वहीं स्मार्ट फॉन का बेट आपको 185 ग्राम के आसपास देखने को मिलता है स्मार्ट फॉन के स्क्यॉर्टी फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको इंडिस्प्ले फिंगपिन स्कैनर का आपसन दिया गया है स्मार्ट फॉन में आपको NFC साथी साथ यहाँ पर आपको Wi-Fi 6 का सपोर्ट दिया गया है डेवाइस में आपको 3.5 mm आडियो जैक देखने को नहीं मिलता है डेवाइस में आपको HDR10 प्लस का सपोर्ट दिया गया है यहाँ पर मुझे काफी अजीब लगा है ऐसा में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको डेवाइस में डूवल स्पीकर का आपसन देखने को नहीं मिलता है गाई जब हम बात करने वाले हैं स्मार्ट पॉन के प्राइस और वेरियंट के बारे में डेवाइस आपको इंडियन मार्केट में दो कलर आपसन में देखने को मिलने वाली है स्मार्ट पॉन का बेस बेरियंट आपको 12GB प्लस 256GB के साथ देखने को मिलेगा जिसका प्राइस आपको 40,000 रुपए के आसपास देखने को मिल सकता है आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा कि आपके एकॉर्डिंग स्मार्टपॉन के बेस बेरियंट का प्राइस कितना होना चाहिए अगर आपने हमारा वीडियो बीबो वी 35 जी बाला नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्सन बॉक्स को चेक करिए वहाँ पर में इस वीडियो का लिंक आपको दे दूँगा उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नॉटिफिकेशन बेल को भी ओल कर लें जिससे आपको ऐसी ही स्मार्ट पॉन से रिलेटेड वीडियो मिलते रहें वीडियो को दोस्तों के साथ सेयर करना बिलकुल न भूले मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए कीप सपोर्ट कीप लाब